चाय का गिरना शुभ या अशुभ जानकर चौंक जाएंगे। चाय का गिरना शुभ या अशुभ है, यह इस बात पर निर्भर करता है कि चाय किस पर गिरती है और किस समय गिरती है। एक, अगर चाय कप या गिलास से गिरती है तो यह शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि आने वाले समय में धन की प्राप्ति हो सकती है। दो, अगर चाय किसी व्यक्ति के कपड़े पर गिरती है तो यह भी शुभ संकेत माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि जिस व्यक्ति के कपड़े पर चाय गिरी है, जल्दी ही उस व्यक्ति के जीवन में खुशियां आने वाली हैं। तीन, अगर चाय किसी व्यक्ति के हाथ या पैर पर गिरती है तो यह भी शुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि जल्दी ही उस व्यक्ति के जीवन में सफलता आने वाली है। चार, अगर चाय किसी व्यक्ति के चेहरे पर गिरती है तो यह अशुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इससे उस व्यक्ति को अपमान या बदनामी का सामना करना पड़ सकता है। पांच, अगर चाय किसी व्यक्ति के घर पर गिरती है तो यह भी अशुभ माना जाता है। ऐसा माना जाता है कि इससे उस घर में कलह या झगड़े हो सकते हैं। दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करें और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।